स्वागत बच्चों आप सभी का अपने यूडूब चैनल एडिक्वेट एकाजमी में मैं गॉतम सर्थ और आज का जो हमारा टौपिक है क्लास 12 वाले बच्चों के लिए ठीक है तो क्लास 12 वाले बच्चों के लिए जो हमने टौपिक लिया है वो है हमारा जोग्राफी से अब human settlement के अंदर हम जो जानेंगे हम किसके सीजों को जानेंगे कि मानफ जो है human है वो कहां कहां पर settled होते हैं mostly आपने history की book में आपने पढ़ा होगा कि mostly जो initial time में most of people होते हैं रिवर के आसपास क्या होते हैं because वह वहां पर अच्छी तरीके सर्वाइफ कर सकते हैं वह अगर crops को अगर उगाना चाहें तो भी वह उगा सकते हैं अगर वह क्या करना चाहें अगर वह जीवनियापन चलता था तो लेकिन जहां पर वह नदी है वहीं पर वह आसपास रहना पसंद करते थे आपने हड़ापस सिवलाइशन के बारे में पढ़ा होगा जो कि इंडस्रीवर किनारे बस होई थी ऐसी हमने मैसोपटामिया पढ़ा जो कि राइन और डैनिम नदी किनारे बस ही है तो आज हम जानेंगे जो हिमन बिंग्स है तो वह कहां-कहां पर सेटल हुए उसके बारे में जानेंगे इस सब्सक्राइब करना में हीमन सेटलमेंट सेटलमेंट अब सबसे बहले हम बात करते हैं सेटलमेंट के अगर हमने बात की तो सेटलमेंट वेरी इंद साइज सेटलमेंट क्या होते हैं बहुत तरीकी क्या होते हैं ठीक है और कई टैप्स के भी होते हैं दे रेंज फ्रॉम दा hamlet to metropolitan city मतला hamlet से लेकर वो metropolitan अभी हमारे दिली क्या है metropolitan है जहाँ पर जन्सन क्या बहुत ज़्यादा हो से हमके metropolitan city बोलते है with the size, economic, character, social, structure, settlement change the pseudo-ecology and technology settlement could be small separately and spaced they may be also the large and closely spaced largely भी हो सकता है, closely भी हो सकता है अब आते इस settlement के अंदर the ruler settlement is drift dear life support of the basic economic तो जो ruler की जो है ruler के अंदर जो mostly settle करते हैं लोगा जो उनकी जो economic है वो बहुत ही ज़्यादा क्या है economic needs from the land based primary activity तो mostly जो लोग ruler में रह रहे हैं, गाउं में रह रहे हैं तो उनका main जो economic activity किस पर डिपेंड है primary economic activity primary तो मैं पता ही agriculture तो most of village में जितने भी जो लोग हैं वो क्या गरते हैं बिटा primary तो याद रखना कि अगर वो आ जा है ruler settlement के अंदर तो वो क्यों कोन सी activity में इंगेज़ दोते हैं mostly depend on the raw material and the manufacturing of nice good अब आईए हमारे इसी में अगर हम बात करें cities act and the notes of the economic growth provide the good and service not only the urban dollar आईए अब इसी में types of the ruler settlement ruler भी कितने type के होते हैं ठीक है तो ruler के जो type हैं उसके बारे में हम जानते है ruler के settlement के type अब सबसे पहले हम बताएंगे आपको जो ruler के अंदर भी हमारे कौन कौन से settlement है सबसे पहले हम बात करते हैं किसके बारे में these are the types of ruler settlement यह किसके types हैं बटा ruler settlement ठीक है तो cluster हो गया हमारा semi cluster हो गया hamleted हो गया dispersed हो गया तो सबसे पहले हम बात करते हैं cluster मतलब कि वो एक के बाद एक बने वे होते है अच्छा इसके और के क्या features हैं बाई Clustered के Clustered की और चारी features भी हैं बाई उस features के बारे में बात करते हैं यह किस shape में बनाया जाते हैं geometric shape में किसमे geometric shape such as rectangular radial linear इस सारे shape में बनाया जाते हैं अब भाई यह कहां पाई जाते हैं ऐसे जो शेप जो हैं इस क्लस्टर्ड नागा लेंड रायस्थान और हम बात करते बुंदेल खंड तो दीजार दा समेरिया देरवा फाउंड दा क्लस्टर्ड सेट्लमेंट तो रूलर सेट्लमेंट का हमने एक पार्ट जाना तो जिसके अंदर हमने जैना कहां-कहां पर क्या होते हैं अब दोगो यह जो आपको दिखांपल जो हमारी पिक्चर है आपको दिख रही होगी दो यह ओ तो यह हमारी क्या है यह जो main है हमारा किसी इसका है यह हमारा cluster का example है clear है अगला हमारा है बेटा अगला जो हमारा है वो है semi-clustered अब semi-clustered क्या होता है बई semi-clustered वो होते हैं जो की fragmentation settlement may the result from the identity अगर हम इसकी बात करें more often such as the pattern may also the result this case of the more section of the village society chooses the force to leave little away from the main cluster मदब main cluster से वो थोड़ी दूर पर रहते हैं अब यह कहां कहां पर पाए जाते हैं भाई mostly जो यह हमें पाए जाते हैं यह हमारे हैं गुजरात रायस्थान की जगाओं पर यह हमें देखने को मिलते हैं बोलते हैं in this such as cases generally the land dominant community occupy the central part of the large village peoples of the lower star society of the mental workers, menial workers, settled ठीक है तो यह हमारा देखोगे semi-clustered है यह ठीक है दिख रहा है यह picture दिख रही है आपको यह थोड़े से इसके अंदर जो घर हैं थोड़े कम होंगे आपको दिखेंगे लेकिन यह cluster के अंदर क्या होते है एक के साथ देखोता है बहुत सारी अब तीसरा पार्ट क्या है हमारा भई तीसरा पार्ट हमारा क्या बोलता है यह किसका पार्ट है रूलर का तो थर्ड पार्ट हम किसके बार में जान रहे है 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 यह क्या है तो बोलता है कुछ लोग जो है है सेटलमेंट फ्रेग्मेंट सेवरल यूनिटी यूनिट्स ओफ फिजिकली सेपरेटर फ्रॉम इच अदर मतलब बिल्कुल यह वह सेपरेट बिल्कुल अलग रहते हैं तो इस यूनिट को हम अलग लग नेम से जानते हैं ठीक है और लार्ज विलेज इस ऑफ्रेंड मोटिट बाइड़ा शोचल और एथनिक फैक्टर सच विलेज आर्द मोर फिक्ट्रेंटली फाउंड इन दा मिडल और लो और गंटिक प्लेइन यह कहां पाया जाता पेटा मे गंगा जो प्लेइन है जहां जाब है गंगा वहाँ पे 36 गर्ड में बिटा और उसके बाद कुछ हिमाले के डाउन में हमें हैमलेटेड सटल्मेंट देखने को मिलते हैं चलिए हम देखते हैं कैसे होते हैं खैर जैसे यह आपको दिख रहा है यह अलब पार्ट आपको इसी का पार्ट होता है हमारा हमलेटेड होता है मतलब दूरी दूरी पर बनाई जाती है ठीक है तो यह क्लियर होगे हमारा अब आते हम चौथे पार्ट के हम बात करते हैं चौथा पार्ट हमारा कौन सा है डिस्पर् है तो इससे ही तो डा चाम होता है इजाद दुरी पर न या वे तर्में देखने को मिलेगा sounds अब त्य को हमारा कौन्सий अभी हमने पहला जाना कौन क्लस्टर फिर समीक्लस्टर जाना फिर हमने कौन जाना है जैना हम पाई जो हैं जो हैं जो हैं इस के अंदर रिमोर जांगल स्मॉल हील्स इसमें जंगल हील्स वगैरा होते हैं आप देखो ये वाला पार्ट जो हमारा पुरा अशी देखेगा आपको इसके अंदर क्या है एक्स्ट्रीम डिस्पर्शन ऑफ दा सैटलमेंट गॉज बाइदा फ्राग्मेंटेशन नेचर ट्रेड यह हमें जातर कहां देखने को मिलेगा बिटा मेगाले उत्राखण हिमाचल केरला दिस्पर्श मिलते हैं तो अभी तक हमने जाना किसके बारे में तो अब मुझे यह बताएए कोशन है आपका आप सभी का कोशन क्या है नगला पाली दिस सेटलमेंट इस अलसो नौन एज हम लेटेट सेटलमेंट भूलते हो से ठीक है मैंने करवाया भी ठीक है अच्छा विच सेटलमेंट ऑफ देशेप रेक्टेंगुलर तो इस तरही से अब नाव कम टुद पॉइंट जिस तरही से रूलर को डिवाइड कर दिया गया अलग-लग सेटलमेंट में ठीक उस कार से अगर हम बात करते हैं किसके बारे में उर्बन सेटलमेंट क्या है आँवस थी होंग कि अब तो आजाओ सबसे पहले हम बात करते हैं fundamental of the human geography के अंदर हमारी यह दिया गया है evolution of towns in the India अब क्या कहते हैं in evolution मतलब टाउंस कब बनना शुरू हुए मतलब वो time period जिस टाइम पर European इंडिया में आये 18th century में on this basis of the year of the period Indian towns were the classified Indian towns को कितने पाट में डिवाइड कर देगा number one initial town क्या इनिशेंट सबसे पहला फिर मेडियूल टाउन बोला गया जो की बीच वाले time period और modern जो अभी के time period में ठीक है तो urban settlement को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया इनिशेंट मेडियूल और एक हमारा modern हम जानते सबसे पहले इनिशेंट को जानते हैं अब इनिशेंट क्या है हमा प्रियाग राज अब ही आपने सुना होगा यूपी में जो इलावाद का नाम चेंज करके क्या रख दिया गया है प्रियाग राज किसने रखा योगी जी ने तो यह पहले प्राच्छन इनिशेंट टाइंट का नाम है इसलिए उन्होंने उसी के नाम पे ठीक है फिए वार तो मदुराई मदुराई मदरास ठीक है तो यह कुछ क्या है इनिशेंट टाउन से बेटाओ थेक है तो याद रखना इनिशेंट टाउन चार्द मैं भताया आपको वारा नसी प्रियाग मदुराई और पाटली पुत्र लिया रही आते हैं मिडियूल भाई वो मिडियूल टाइम पिरेड का जो टाइम पिरेड है about the exciting town there of the roots मिडियूल पिरेड जो मिडियूल पिरेड में आये हैं तो वो कौन-कौन से भाई मिडियूल पिरेड में भहुँ सारे रहे most of them of the developed headquarter अब कौन-कौन से हमारे इसके अंदर हमारे जैसे like दिल्ली, हैदराबाद, जैपूर, लखनव, आगरा, नाकपूर these are the towns of the known as मिडियूल टाउंस जो मिड्ध मद्ध में बने थे ठीक हैं about 100 of the extent अब आते हैं modern modern जो अभी के हैं वरतमान समय के British and other European have the developed number of towns मतलब उन्होंने बहुत सारे डाउंस कहा गया है, developed किये, starting of the foothold, coastal location, first developed some of the trading, कुछ ट्रेडिंग की वाज़े से हुए, जैसे सूरत, दमन, गोवा, पॉड़ुचेरी, एटीजी, जिसकी ये किसकी वाज़े से हुए, only याद रखना ट्रेडिंग परपस से इसको बनाया गय ब्रिटिस लेटर्स, consolidated to the Mumbai, Madras, Kolkata, ठीक है, urban settlement के लिए रहे है, हमने तीन चीज़े पढ़ी, innocent, हमने पढ़ा पहले, innocent, फिर medieval, और फिर modern, ठीक है, क्लिए रहे है, तो यह हमारा किसका example है, a view of the modern city, देखो यह है, modern city, देखो जगा बगा बनाया है, बैस्ट, अब आजाएगे हमारा, after the independence, अब सुनो, independent के बाद क्या हुआ, जमसे तुर्प कैंज सिटीज ऑफ दे एक्जामपल, बोलते हैं, after the independence, large number of towns have been developed, बहुत सारे क्या हो गए, developed हुए, अब कौन कौन से, जैसे चंदीगर हो गया, भुबनेश्वर हो गया, गांधी नगर हो गया, दीसपूर हो गया, ठीक है, भिलाई हो गया, यह सारे चीज़ की बात करें, कितनी population कहां कहां पर कैसे कैसे रह रही है, तो उसके बारे में मारा दिया गया है, ठीक है, कौन कौन से population, अगर हम बात करते हैं, level of the urbanization, 2021.16% which is the quite low of the comparison developed country, total urban population has the increase, धे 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 बड़े है, और यही चीज़ दिखा रहे है, किस तरीके धे धे बहुत सारी population, मतलब कि urban की और बदलता चला गया, क्योंकि वहां पर factory लगी, बहुत साई facilities आई, जिसकी वैसे, अब अगर हम बात करते हैं, इसी में, population size, classification of towns, मतलब classified कर देंगे, towns को उसकी population के according, तो वही तुम्हें पता है, जिती भी जो mega city है, वो सारी क्या है, most populated areas है, ठीक है, अब बात करें, functional की, ठीक है, बहुत important part है, आता है, अब state towns को, उसके function के according भी जाना जाता है, ठीक है, जैसे महां लो, suppose अगर हम बात करें, अगर कोई तिरतियातरी जाएगा, तो वो कहां जाता है, मत्रा, मत्रा में क्या है, सारे, आस्ता का वो है, यह हो गया, ऐसे अगर हम बात करें, trading का down अलग होगा, law का अलग होगा, ठीक है, सार किसी का अलग है, तो उसके function के according उसको divide कर दिया गया, अगर हम बात करें, देखो, यहां पर आप देखोगे, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, किसकी administrative, administrative क्या होता है, जहां से कानून बनाये जाते हैं, तो वो कौन सी ज अगर, जमसेथपूर, हुगली, भिलाई, यह सारे क्या हैं, जहां पर industrial sector सबसे ज़्यादा है, transport cities किसे कहते हैं, आगरा को, मुगल सराइ को कहते हैं, जहां पर सबसे ज़्यादा क्या होता है, transport, चलते हैं, ठीक है, फिर हमारे बालते है, commercial town, जहां पर सबसे ज़्यादा कमर जारखंड, डिक बोई, रानी गांज, जरिया, जरिया ही जारखंड में है, अलंकेश्वर, सिंग्रूली, यह सारे क्या हैं, इन सभी जगहों पर सबसेदा क्या होता है, mining, यह mining towns, clear है, तो इस तरीक से इसको divide कर दिया गया, अब हम बात करते हैं, इसमें next, सबसे important चीज, अ अब education, education किसे क्याते है, टाउंस, जो वरानसी में होती है, रूड़की में होती है, रूड़की, सबसे पहले अंग्रेजों को द्वारा लगाए गई थी, IIT, IIT पता है ना, जिसमें इंजिनियर बगरा बनते हैं, IIT, तो IIT सबसे बड़ी जो है, वो कहा है, रूड़की, कह हिंदो द्वारा मनाए गए थी, अलीगड, अलीगड भी university है, ठीक है, तो बोलते हैं, religious place, मतरा, आजओ, पुसकर, अजमेर, मतरा, वारणर्शी, यह सरे क्या है, religious place, जहांबे हम पूजा पार्ट के लिए जाते हैं, क्लियर है यह, क्लियर, तो यह हमारा, आप कर लो के यह वाला chapter, क्लियर है, चलिए ठीक है, आप मैंने आइक चप्टर में मिलते हैं, ठीक है, तैंकिसो मॉच,